Hello friend, popular TV serial Udhne Ki Asha के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि रोशनी के नकली बाप को Identify किया सचिन ने तो वहीं सबके सामने फूटा रोशनी के झूठ का भांडा। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहाँ सचिन इस बार हाथ धो के रेणुका के पीछे पड़ जाएगा और उसे अपने पैसे मांगेगा तो वहीं रेणुका भी जोश में आ जाएगी और रोशनी से ये कहते हुए नज़र आने वाली है कि रोशनी बेटा, मैंने तेरी मदद की थी ना, पर बेटा अब वक्त आ गया है इन लोगों को तेरी असली पहचान और हैसियत दिखाने का। ये लोग जानते ही नहीं हैं कि तू कितने बड़े पैसे वालों की फैमिली से बिलोंग करती है। तू अपने पापा को यहाँ पर बुला और इन लोगों के पैसे इनके मुंह पे मार। जहाँ रेणुका ताव में आके चैलेंज भी एक्सेप्ट कर लेती है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां रेणुका बनाने वाली है रोशनी पर प्रेशर, तो वहीं रोशनी इस बार बुरी तरह से फंस जाएगी। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा होगा कि वो क्या करे, कैसे इस मुसीबत से बचे। जहां रोशनी अपनी मदद के लिए करने वाली है अपनी एक फ्रेंड को कॉल और कहते हुए नजर आने वाली है कि मैं क्या करूं रश्मि, मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुकी हूं। काकू इस बार मेरे पीछे पड़ चुकी है, वो मेरे पापा से मिलना चाहती है, उनसे बात करना चाहती है। जहां रश्मि रोशनी को देने वाली है ज़बरदस्त आइडिया। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहां रश्मि रोशनी से कहते हुए नजर आने वाली है कि तू टेंशन मत ले रोशनी, मैं ऐसे एक्टर को जानती हूँ जो पैसों के लिए तेरा नकली बाप बनने को रेडी हो जाएगा, तो उसे अपना बाप बनाकर ले जाना तेरा काम भी हो जाएगा और तेरी शादी भी नहीं टूटेगी। तो वही रोशनी उस एक्टर को हायर कर लेगी और कहेगी कि आप मेरे बाप बनने की इतनी अच्छी एक्टिंग करना कि किसी को भी ज़रा सा भी शक ना हो और हमारे इस ड्रामे को सब लोग रियल समझे। जहां रोशनी अपने नकली बाप के साथ घर पर आ जाएगी, जिसे देखकर सचिन को बार बार डाउट हो रहा होगा कि इसे मैंने पहले भी कहीं देखा है, कि तभी सचिन को याद आ जाएगा कि जब मैं एक बार जेल में गया था तब मैंने इसे देखा था, ये जेल में भी अपनी एक्टिंग की नुमाइश कर रहा था। तो वहीं दोस्तों सचिन के सामने आएगी रोशनी के नकली बाप की सच्चाई, जिसके बाद फूटेगा रोशनी का भांडा और कहानी में आएगा ज़बरदस्त मोड़। तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।